हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो दोस्तों ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं इसे कहते हैं शुद्ध konch beej churna, जो कि patanjali का है। इसे और भी कई कंपनियां बनाती हैं, लेकिन patanjali का काफ़ी सस्ता आता है, तकरीबन पचपन रुपये का यह सौ ग्राम आपको मिल जाएगा। तो आज इसके हम फ़ायदों के बारे में बात करेंगे, कैसे लेना है, कब लेना है, सारी बातें की जाएंगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों konch beej जो है ये दो तरह के आते हैं, सफ़ेद भी आते हैं, काले भी आते हैं। इन्हें शुद्ध करके इस्तेमाल किया जाता है। ये शुद्ध किए हुए हैं, आप इन्हें ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये पाउडर बनाया हुआ है, आपने कितना लेना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप पैकिंग देख लीजिए, ये आपको patanjali के स्टोर में मिल जाएगी। शुद्ध konch beej लिखा गया है, चूर्ण इसके ऊपर। बाकी पचपन रुपये प्राइस है, प्राइस भी कुछ ज़्यादा नहीं है, बहुत कम है, लेकिन फ़ायदे फ़ायदे बहुत बढ़िया इसके मिलते हैं। तो फ़ायदों की बात करें तो इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, कई तरह के ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो कि फीमेल और मेल दोनों के लिए फ़ायदेमंद है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि ये सिर्फ मर्दों के लिए फ़ायदेमंद है, लेकिन ऐसा नहीं है, यह महिलाओं के लिए भी फ़ायदेमंद माने जाते हैं। दोस्तों पहले मर्दों की बात करते हैं। तो मर्दों के अगर जोड़ों में दर्द रहती है तो जोड़ों के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहते हैं। जोड़ों की सूजन को दूर करते हैं और दर्द को भी दूर करने का काम करते हैं। ये आपकी स्पर्म की क्वालिटी को भी बढ़ाते हैं। जो मर्द इनफर्टिलिटी से जूझ रहे हैं या फिर उनमें इच्छा कम है, शुक्राणु कम है, तो ऐसी सारी प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए भी इसका सेवन किया जा सकता है। दोस्तों इसमें एल डोपा पाया जाता है। तो बहुत से लोग हैं जो कि दिमाग की बीमारियों से परेशान हैं, यानी कि बहुत जल्दी चीज़ें भूल जाते हैं, पार्किंसन रोग है, तो इसमें एल डोपा पाया जाता है जो कि पार्किंसन रोग को दूर करता है, आपकी भूलने की बीमारियों को भी दूर करता है, आपके अलर्टनेस को भी बढ़ाता है। तो पार्किंसन रोग के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। ये ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है। अगर आपका शुगर लेवल मेंटेन नहीं है तो शुगर लेवल को सही करने के लिए भी फ़ायदेमंद रहता है। कई तरह के कैंसर के लिए भी यह फ़ायदेमंद रहता है, कैंसर को दूर करने का काम करता है। तो पुरुषों के ये टेस्टोस्टेरोन लेवल को भी बढ़ाता है अगर ये पुरुष इसे सही तरीके से इस्तेमाल करे तो। बाकी थकान वगैरह अगर आपको रहती है, बहुत जल्दी थक जाते हैं, तो थकान को दूर करता है, बढ़ती उम्र की परेशानियों को भी दूर करता है। तो इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं पुरुषों के लिए। अगर महिलाओं की बात करें, महिलाओं के पार्किंसन रोग को ये दूर करता है। इसके अलावा अगर उनके पीरियड्स वो अनियमित हैं, वो सही से नहीं आ रहे, या फिर कोई हार्मोनल इम्बैलेंस की कोई तकलीफ़ हो रही है उन्हें, तो ये उसे भी ठीक करने का काम करता है। तो दोस्तों इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं konch beej के। तो हम बात करते हैं कि इसका सेवन कैसे करना है। तो दोस्तों ये 100 ग्राम है लेकिन ले लेना बहुत कम है, तकरीबन 2 से 6 ग्राम या फिर 5 ग्राम ही आप ले लीजिए। 5 ग्राम आप रात को सोने से पहले दूध में मिक्स करके ले सकते हैं, जैसे अश्वगंधा ली जाती है। अगर आप अश्वगंधा ले रहे हैं तो आप उसके साथ ये भी ले सकते हैं, लेकिन तब इसकी क्वांटिटी आधी कर ले, 2-3 ग्राम ही ले। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये आइवरी कलर का देखने में मिलता है। तो कुछ लोग इसे सुबह भी लेते हैं, शाम को भी लेते हैं। तो अगर आप पहली बार ले रहे हैं तो सिर्फ रात को सोने से पहले ही लें। बाद में फ़ायदा अगर आपको अच्छा मिल रहा है तो आप सुबह की डोज़ भी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे फ़ायदे थे konch beej के। बाकी अगर सावधानियों की बात करें तो आपको सिर्फ इतनी ही क्वांटिटी लेनी है, इससे ज़्यादा नहीं लेनी है। अगर कोई प्रेग्नेंट वुमन है तो उसे ये नहीं लेना है। बाकी अगर आपको कोई कई और बीमारी चल रही है या फिर कोई और दवाई वगैरह चल रही है तो भी आप अपने डॉक्टर की सलाह से ही ये इस्तेमाल करें। तो ये सब था konch beej churna के बारे में। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you, thank you so much.